हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग KC Sinha class 12 exercise 19.2 का क्वेश्चन नंबर 6 नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए गिवन दिया हुआ है integration of x plus two into root under x minus three d x, इसका कहता है integration फाइंड करने के लिए। तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए ये जो है वह ये देखिए यानी कि ये तो ऐसा आपको integration नहीं बताए हैं, तो पहले इनको जो है वह कुछ हम जुगाड़ लगा लेते हैं। तो वह जुगाड़ क्या लगाते हैं, तो देखिए यहाँ पर यहाँ पे जो है एक्स प्लस टू में जो है वह इसमें हम कुछ छेड़छाड़ करते हैं। वह छेड़छाड़ क्या करते हैं, तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे जो है वह देखिए एक्स प्लस टू, यहाँ पे जो है वह हम प्लस थ्री ऐड कर देते हैं और माइनस थ्री सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। देखिए ये और ये कैंसिल हो जाएगा तो कितना बचेगा एक्स प्लस टू। तो इनको हम ऐसे भी अरेंज कर सकते हैं। और ये देखिए ये जो है वह root under root under x minus three d x, ये इतना हो गया। अब देखिए ये जो है वह माइनस वाले को हम एक साथ कर लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारा हो जाएगा x और ये minus three x minus three x minus three ये हो गया, और ये थ्री टू कितना हुआ तो फाइव, तो ये जो है वह ब्रैकेट में ही फाइव हो जाएगा। ये सेवन नहीं है, ये प्लस का सिंबल है, ठीक है। और ये रूट में जो है वह कितना है तो x minus three d x. अब देखिए इनको जो है वह हम मल्टीप्लाई करते हैं, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए ये इस टर्म को हम एक टर्म मान लेंगे और इसको हम दो यानी कि ये दूसरा टर्म मान लेंगे, यानी कि ये जो बीच में प्लस है तो इनको मल्टीप्लाई इनसे करेंगे तो ये हमारा क्या रिजल्ट देगा, तो ये रिजल्ट देगा x minus three into root under x minus three d x, यही ना रिजल्ट देगा। और ये प्लस फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो प्लस ये फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो five root under x minus three d x, ये इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे पावर कितना है तो ये वन है, और यहाँ पे यानी कि एक्स माइनस थ्री पावर कितना है वन बाई टू है, तो दोनों ऐड हो जाएगा। तो देखिए ये ऐड हो जाएगा तो एक्स माइनस थ्री पावर ये कितना हो जाएगा three by two d x plus five constant है तो बाहर हो जाएगा, integration of x minus three power कितना हो जाएगा तो one by two d x, ये इतना हो गया। अब देखिए इनको अब हम सिंप्लीफाई करते हैं। तो ये देखिए x पावर n वाला फॉर्मूला है, तो x के पावर n का फॉर्मूला क्या होता है, तो यानी कि x पावर n का integration होता है x power n plus one बटे एन प्लस वन। तो ये हमारा कितना हो जाएगा x माइनस थ्री power three by two plus one by जो है वह three by two plus one हो जाएगा, प्लस फाइव कांस्टेंट है तो फाइव को बाहर कर दिए। और ये देखिए x minus three power one by two plus one by ये one by two plus one, ये इतना हो गया। अब देखिए इनको हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है वह कितना आया हुआ है, तो ये जो है वह x माइनस थ्री पावर, ये देखिए इनको ऐड करेंगे तो ये हमारा कितना होगा, तो फाइव बाई टू, और इनको ऐड करेंगे तो ये five by two plus five into इनको ऐड करेंगे तो ये x माइनस थ्री पावर, ये देखिए वन बाई टू और प्लस वन, तो ये हो जाएगा कितना, तो थ्री बाई, यानी कि ये जो है वह थ्री बाई टू और ये बाई थ्री बाई टू और प्लस सी जो है वह ऐड करते हैं। तो अब देखिए यहाँ जो है वह ये इनको पलट देंगे तो ये टू बाई फाइव एक्स के पावर एक्स माइनस थ्री के power five by two plus five into ये जो होगा वो two by three x minus three power three by two plus c. अब देखिए यहाँ पे जो है वह कुछ कॉमन मिलने वाला है, तो वह क्या कॉमन मिलने वाला है, तो यहाँ पे देखिए ये जो x minus three power five by two और यहाँ पे देखिए x minus three power three by two, ये जो है वह कॉमन मिल रहा है, तो इनको हम कॉमन ले लेते हैं। तो ये x minus three power three by two जब हम कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, तो यहाँ पे जो है वह टू बाई फाइव तो रहेगा ही, तो ये टू बाई फाइव, और यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या बचेगा, तो यहाँ पे देखिए x माइनस थ्री पावर जो है वह फाइव बाई टू, ये हम कॉमन ले लिए हैं, तो यहाँ पे क्या बचेगा, तो x माइनस थ्री ही बचेगा, तो यहाँ पे हो जाएगा x माइनस थ्री। अब देखिए x माइनस थ्री की पावर तो ये वन है और ये थ्री बाई टू को ऐड करेंगे तो फाइव बाई टू हो जाएगा प्लस, और यहाँ पे देखिए यहाँ पे कितना फाइव टू जा टेन बाई थ्री और ये प्लस सी है, तो ये सी रहने दीजिए। अब देखिए इनको अब हम सिंप्लीफाई करते हैं, हमारा आंसर रेडी हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो है वह क्या होगा, तो देखिए ये x माइनस थ्री power three by two, अब देखिए इनको जो है वह हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस यानी टू थ्री जा सिक्स बाई फाइव प्लस ये ten by three plus c. तो अब देखिए ये x minus three power three by two और यहाँ पे देखिए एलसीएम लेंगे तो ये फिफ्टीन हो जाएगा, इनको डिवाइड करेंगे थ्री थ्री टू जा सिक्स माइनस छः यानी सिक्स थ्री जा एटीन, और ये जो है वह प्लस कितना हो जाएगा, तो ये फिफ्टीन हो जाएगा प्लस सी प्लस सी। अब देखिए ये हमारा कितना हो जाएगा, तो ये देखिए x माइनस यानी कि ये जो है वह x minus three power three by two और ये हमारा कितना हो जाएगा, तो ये सिक्स एक्स प्लस ये जो है वह ये कितना होगा, तो ये जो है वह यानी कि ये जो है वह ये देखिए फिफ्टीन में से एटीन को जो अब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हमारा कितना होगा, तो ये ये जो है वह जीरो में से एट हो जाएगा तो ये टू और फोर में से वन यानी कि thirty two by fifteen plus c. तो देखिए यही जो है वो आपका क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग जो है वह ये क्वेश्चन जो है वह बहुत ही अच्छा तरीका से यहाँ पे जो है वह आप कुछ कॉमन भी ले सकते हैं। तो कॉमन लेकर चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं। तो यहाँ पे देखिए x माइनस थ्री है तो ये x माइनस थ्री पावर थ्री बाई टू, यहाँ से देखिए ये जो है वह यहाँ से देखिए यानी कि ये टू हम यहाँ से कॉमन ले लेते हैं और ये बाई में जो है वह फिफ्टीन है तो ये फिफ्टीन हम लिख दिए और यहाँ से टू कॉमन ले लेंगे तो ये कितना हो जाएगा थ्री एक्स प्लस ये जो है वह sixteen, three x plus sixteen हो जाएगा प्लस सी। यही जो है वह आपके बुक में आंसर दिया हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये सिक्स नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम सेवन नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। अब देखिए हमारा सेवन नंबर क्वेश्चन गिवन दिया हुआ है integration of x square minus one by x square plus one d x. इसका कहता है integration फाइंड करने के लिए। तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं। तो इसमें जो है वह फिर हम कुछ जुगाड़ लगाते हैं। तो वह जुगाड़ क्या लगाते हैं, तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर और ये जो है वह प्लस वन माइनस टू देते हैं। यहाँ पे देखिए माइनस टू में से वन को यानी सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा बाय ये x square plus one d x, ये इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे यानी कि इनको हम एक टर्म मान लेंगे, इनको यानी कि ये दूसरा टर्म मान लेंगे, ये दोनों को हम अलग अलग कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा x square plus one by x square plus one d x minus integration of two by x square plus one d x, ये इतना हो गया। अब देखिए यहाँ से ये और ये भाई साहब कैंसिल हो जाएगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये सिर्फ डी एक्स बचेगा माइनस टू कांस्टेंट है तो टू बाहर हो जाएगा, तो ये d x by one plus x square. अब देखिए यानी इनका डिफ्रेंसिएशन क्या, इन, इनका integration क्या होता है, तो एक्स होता है माइनस टू, और ये देखिए ये सभी का क्या होता है, तो ये होता है tan inverse x plus c add कर देंगे, यही हमारा आंसर रेडी हो जाएगा। यहाँ पे देखिए इसका जो यानी कि integration होता है वह टेन इनवर्स एक्स होता है। ये आपको फॉर्मूला वाले वीडियो में बहुत ही अच्छा तरीका से बताए थे। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं इनके एट नंबर क्वेश्चन के साथ। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट एंड अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पे आपको फुल KC Sinha का सॉल्यूशन किया जाएगा। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं एट नंबर क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।